और इसका जो फ़ैन है वो सेल्फ क्लीनिंग है। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एक आसूस के Laptop की। ये गेमिंग Laptop है और ये asus TUF gaming F15 series का Laptop है और इसका मॉडल नंबर है F X five double six L H dash B Q zero two six T. इसके अंदर Intel core i five tenth generation का प्रोसेसर इंस्टॉल्ड है। इसकी क्लॉक स्पीड है टू पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ और इसका मैक्स बूस्ट है फोर पॉइंट फाइव गीगाहर्ट्ज़ और इसकी एल थ्री कैश मेमोरी है एट एम बी और ये फोर कोर्स के साथ आता है। तो इसके अंदर NVIDIA GeForce G T X sixteen sixty T I का ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल्ड है और ये four G B D D R six का ग्राफिक कार्ड है। इसके अंदर five one two G B का P C I N V M E M dot two S S D installed है, जिससे Laptop काफ़ी फास्ट परफॉर्म करता है। इसके अंदर एट जी बी का D D R four RAM installed है और इसके अंदर एक एडिशनल स्लॉट भी दिया हुआ है, तो अगर आपको रैम अपग्रेड करना है तो कर सकते हो। तो चलिए अब करते हैं Laptop की अनबॉक्सिंग और देखते हैं हमारा Laptop दिखने में कैसा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है, इसको बाई करना वर्थ है या नहीं। ये आप स्टार्टिंग में ही देख सकते हो, यहाँ पर आसूस के टफ गेमिंग के बहुत सारे स्टिकर्स मिल जाते हैं आपको। और ये रहा हमारा Laptop, ये देखिए, जो कि कुछ इस तरीके की पैकिंग में आता है। इसके साथ में आसूस के कुछ documentation, three pin Indian power cord और ये रहा 150 वॉट का एडेप्टर। ये साथ में चार छोटे स्क्रू भी मिल जाते हैं, मे बी हार्ड ड्राइव के लिए होंगे। अगर फ्यूचर में आपको हार्ड ड्राइव कनेक्ट करना होगा तो उसके स्क्रूज दिए दिए हुए हैं ये। और उसके साथ में मिल जाता है आपको एक हार्ड ड्राइव का साटा कनेक्टर। तो चलिए अब बात करते हैं इसके इनपुट और आउटपुट पोर्ट्स के बारे में। सबसे पहले आप ये देख सकते हो, ये इसका डीसी पावर जैक, उसके बगल में मिल जाता है आपको एक लाइन पोर्ट और उसके बगल में दिया हुआ एक एच डी एम आई पोर्ट। और यहाँ पर देख सकते हो फर्स्ट और ये सेकंड, ये दोनों U S B three point two generation का टाइप ए सीरीज़ का यू एस बी है। और ये देख सकते हो आप यहाँ पर एक यू एस बी टाइप सी इन्होंने दिया हुआ है, ये यू एस बी टाइप सी है, पावर डिलीवरी पोर्ट है और ये थ्री पॉइंट टू जनरेशन का है। और लास्ट में आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको हेडफोन और माइक का कॉम्बो जैक देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक एस डी कार्ड रीडर का स्लॉट देखने के लिए मिल जाता है। और ये देखिए आप U S B two point zero type A series का है और लास्ट में मिल जाता है आपको एक सेफ्टी लॉक। अब बात करते हैं इसके डी पैनल के बारे में। तो सबसे पहले देखिए आपको यहाँ पर पांच रबर की ग्रिप देखने के लिए मिल जाती है। ये first, second, third, fourth and fifth, ये पांचों रबर की ग्रिप मिल जाती है आपको इसके अंदर। तो अगर आप कोई भी सरफेस पे रखोगे आपका Laptop तो वहाँ से ही एयरवेंट्स को एयर अंदर लेने के लिए थोड़ी अच्छी स्पेस मिल जाती है। तो बात करें इस रबर की ग्रिप की क्वालिटी के बारे में तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी की रबर ग्रिप इन्होंने यूज़ की है। अगर आप कोई भी टेबल पे रखते हो, ग्लास का टेबल है या कोई आप वुड का ही टेबल ले लो, तो ईजिली आपका Laptop अब मूव नहीं करेगा उसके ऊपर से। काफ़ी अच्छी ग्रिप मिल जाती है इसको ये रबर ग्रिप की वजह से। और ये देख सकते हो आप इसके काफ़ी सारे यहाँ पर एयर वेंट्स दिए हुए हैं, इस पार्ट से जो है एयर अंदर जाएगी। और ये आप देख सकते हो तो ये देख सकते हो आप फर्स्ट और ये सेकंड, ये दोनों इसके एयर वेंट्स के आउटपुट है। तो ये जो डी पैनल पे एयर वेंट्स था यहाँ से ये एयर अंदर की तरफ लेगा और जो हिंजिस की तरफ इसका एयर वेंट्स है ये एयर बाहर की तरफ फेंकेगा। और साथ में आप देख सकते हो फर्स्ट और सेकंड, ये इसके अंदर दो स्पीकर के आउटपुट है, स्टीरियो स्पीकर का सेटअप इसके अंदर मिल जाता है आपको और डीटीएस का ऑडियो इसके अंदर, और इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। आप यहाँ पर देख सकते हो ये थोड़े इंडिकेटर्स दिए हुए, पावर इंडिकेटर है, बैटरी इंडिकेटर है, ये आपका SSD का इंडिकेटर है और यहाँ पर एक फ़्लाइट मोड का भी ऑप्शन दिया हुआ है कि लैपटॉप फ़्लाइट मोड पे तो ये ऑन करेगा। और यहाँ पे थोड़े वेंट्स दिए हुए ये देख सकते हो आप, और इसका यहाँ पर पावर बटन दिया है और ये दी हुई है टफ गेमिंग की ब्रांडिंग। तो इसके अंदर जो SSD इंस्टॉल्ड है उसकी वजह से लैपटॉप काफ़ी फास्ट परफॉर्म कर रहा है। देखिए हार्डली थ्री टू फोर सेकेंड लगेगा और आपको ये डेस्कटॉप की स्क्रीन भी शो कर देगा। ये देखिए इसने हार्डली थ्री टू फोर सेकेंड लिए और आपका पावर ऑन हो गया और आपको डेस्कटॉप का स्क्रीन शो कर दिया है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके Display के बारे में। तो इसके अंदर 15.6 इंचेस का 1920.1080p का एंटी ग्लेयर Display दिया हुआ है, S R G B sixty two point five और एडोब 47.3% है और ये Display 16 हर्ट्ज़ के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और ये एक I P S level display है। तो अगर बात करें इसके Display की क्वालिटी की तो इसके Display क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। 16 हर्ट्ज़ का Display है, थोड़ा कम है गेमिंग के लिए, 120 रहता तो काफ़ी अच्छा होता, लेकिन इसके अंदर जो दूसरे वेरिएंट्स है 120 हर्ट्ज़ के साथ भी आते हैं। तो अगर आपको वो बाई करना है तो आप 120 हर्ट्ज़ वाला बाई कर सकते हो, लेकिन वो थोड़ा एक्सपेंसिव पड़ेगा आपको। और अगर बात करें इसके Display के क्वालिटी की तो Display क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, कलर्स इसके अंदर काफ़ी अच्छे शो कर रहे हैं, इमेज क्वालिटी काफ़ी ट्रू शो कर रही है और अभी तक ओवरऑल मुझे इसका Display क्वालिटी काफ़ी अच्छा लगा। तो अब बात कर लेते हैं इसके कीबोर्ड और टचपैड के बारे में। तो ये देख सकते हो इसके अंदर आपको एक बैकलिट चिकलेट कीबोर्ड देखने के लिए मिल जाता है और इसके अंदर आपको आरजीबी का सपोर्ट मिल जाता है, तो आप अपने हिसाब से कलर इसके अंदर चूज़ कर सकते हो। और अगर बात करूँ इसके कीबोर्ड की क्वालिटी की तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो ये जो आरजीबी कलर का सपोर्ट है इसके अंदर, इसकी वजह से लैपटॉप काफ़ी कूल दिखता है और इसकी कीज़ भी काफ़ी अच्छी हैं, क्लिक्स भी इसके काफ़ी अच्छे हैं। तो अगर आप यहाँ पर नोटिस कर रहे होगे तो देखिए सब कीज़ ब्लैक में है, सिर्फ ये चार डब्ल्यू ए एस डी का जो आप गेमिंग के लिए यूज़ करते हो ये वाइट में दे दी है। तो ओवरऑल अगर इसका कीबोर्ड की बात करूँ तो इसका कीबोर्ड मुझे काफ़ी अच्छा लगा। साथ में बात कर लेते हैं इसके टच पैड के बारे में। सबसे पहले ये देख सकते हो आप, ये इसके जो कीबोर्ड्स के राइट क्लिक है और लेफ़्ट क्लिक है वो दोनों सेपरेट कर दिए हैं। अब ये अच्छी चीज़ है या नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे तो ये पसंद नहीं है। और इसका टच मल्टी गेस्टर को सपोर्ट करता है, मल्टी टच को सपोर्ट करता है और की और इसके टच पैड की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसके अंदर अगर आप फिंगर्स भी मूव करोगे तो काफ़ी स्मूथली मूव करती है। कोई आपको इसके अंदर ग्रिप देखने के लिए नहीं मिलता, जो दूसरे की दो, जो दूसरे टच पैड में आता है कि फेस करते हो आप कि अगर आप फिंगर मूव कर रहे हो तो हल्का सा ग्रिप लगता है, आपको जैम लगता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं, आपकी फिंगर्स एकदम स्मूथली मूव करती हैं। तो जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर इंटेल कोर आई फाइव का लोगो दिया हुआ है और उसके साथ में यहाँ पर टफ गेमिंग की कुछ डिटेल दी हुई है, जैसे कि Asus TUF Gaming F fifteen series का Laptop है और इसके अंदर वाईफाई सिक्स दिया हुआ है, और आर जी बी दी हुई है इसके अंदर, और इसका जो फ़ैन है वो सेल्फ क्लीनिंग है, ऐसी बहुत सारी डिटेल्स दी हुई है इसके अंदर। तो अब बात करते हैं इस Laptop के कैमरे के बारे में। ये देख सकते हो आप, इसके अंदर दो माइक्रोफोन दिए हुए हैं, फर्स्ट और ये सेकंड। ये डुअल अरे माइक्रोफोन के साथ आता है और इसके अंदर सेवन ट्वेंटी पी का एच डी वेबकैम यूज़ किया है और उसके बगल में ये फ्लैश लाइट दिया है, तो अगर आपका कैमरा ऑन है तो इंडिकेट करेगा। तो अब बात करते हैं इसके बैटरी के बारे में। इसके अंदर नाइनटीन डब्ल्यू एच आर एस का बैटरी दिया हुआ है और ये थ्री सेल का एल I I on battery है। तो अगर आप बैटरी को चार्ज करोगे तो ये हार्डली डेढ़ घंटे के आसपास बैटरी फुल हो जाता है इसका, और ये आपको छः से सात घंटे का बैकअप देता है स्टार्टिंग में। अगर आप गेमिंग करोगे तो आपको फोर टू फाइव आवर्स का बैकअप देगा। तो अगर बात करें इसके वाईफाई और ब्लूटूथ के बारे में, तो इसके अंदर वाईफाई का वर्जन सिक्स देखने के लिए मिल जाता है आपको, और इसका वाईफाई का स्टैंडर्ड है eight zero two point eleven X, और साथ में ब्लूटूथ का फाइव पॉइंट टू वर्जन आपको इसके अंदर देखने के लिए मिल जाता है। तो अब बात करते हैं इसके सॉफ्टवेयर्स के बारे में। इसके अंदर आपको Windows ten home single language देखने के लिए मिल जाता है और साथ में मिल जाता है आपको इसके अंदर एम एस ऑफिस भी, और इसके अंदर जो माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है वो थ्री सिक्सटी फाइव है, उसके लिए आपको साइन इन करना पड़ेगा। और यहाँ पर देख सकते हो आप मैक कैफ़े का भी आइकन दिया हुआ है, तो इसके अंदर आपको थर्टी डेज़ का ट्रायल वाला मैक कैफ़े मिल जाता है। और अब बात करेंगे इस Laptop के सबसे इम्पोर्टेंट सॉफ्टवेयर के बारे में, जो है आर्मरी क्रिएट। तो अगर बात करें इस सॉफ्टवेयर की, तो इसके बारे में आपको पहले से ही पता होगा। आप इस Laptop का फ़ैन स्पीड मैनेज कर सकते हो, कीबोर्ड्स पे जो आर जी बी है वो मैनेज कर सकते हो, आप इसका टच पैड भी मैनेज कर सकते हो। यहाँ पर यहाँ से आप टच पैड को ऑफ़ कर सकते हो, कीबोर्ड को ऑफ़ कर सकते हो आप, और यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें जो अलग-अलग भी आपको एक्सप्लोर करना होगा, आप परचेज जब भी करोगे तो आप ये एक्सप्लोर कर लेना, यहाँ से आप काफ़ी कुछ मैनेज कर सकते हो। तो अब बात करते हैं इसके फाइनल रिव्यू के बारे में। ये Laptop का लुक एकदम क्लियर वाला लुक दिया है इसके अंदर। Laptop काफ़ी अच्छा है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। अगर आप इसको पावर ऑन करोगे तो hardly three to four second लग रहा है आपको डेस्कटॉप का स्क्रीन शो कर दे रहा है। और इसके कीबोर्ड में आपको आर जी बी का सपोर्ट भी मिल जाता है और आप उसको मैनेज भी कर सकते हो। और इसका टच पैड भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। लेकिन अगर आप गेम खेलने के लिए बाई करना चाहते हो तो आप वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ के ऊपर वाला Display बाई करना। तो अगर आप कोई मीडियम रेंज का गेमिंग Laptop देखोगे तो ये आपके बजट में परफेक्ट बैठेगा। अभी तक ओवरऑल जितना मैंने यूज़ किया Laptop मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो अगर आप एडिटिंग के लिए भी लेना चाहते हो तो आप ये बाई कर सकते हो, काफ़ी अच्छा Laptop है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में कोई और नए Laptop के साथ। Thanks for watching. जय हिंद।